कि नमस्कार बियांड अबेकस्ट की अद्दून दुनिया में आपका सौकत है मैं आपका ओस्ट टॉक्टर पकाश्पोगे बियांड अबेकस्ट में हम यह मानते हैं कि मैदेमेडिक्स जो है वह एक टैलकुलेशन से ज़्यादा बहुत कुछ है यह सोच है यह काम करने का तरीका है और उसी दिशा में हमरे सारे वीडियो प्रियास करते हैं हम जीचर्स के लिए जनरल पबलिक के लिए अलग-अलग प् एंची सी या मैजमेडिक्स कोर आंसे तो आज देखते हैं आज हम कुन से कोर कांसेट पे जोल दे रहे हैं साथ ही हम देखेंगे कि सीरीज का क्या मत्व है आज हम देखेंगे सर्कल्स अर्कल वन संकल चैप्टर वन मतलब उसका पहला वीडियो ही लेकिनी पूरी सीरीज के वारे में आपको बताने चाहूंगा कि मैथेमेडिक्स के जितने कोर कंसेट हैं वेदर इस अप्डियमेट्री अजेबरा टिग्नामेट्री अरिपमेट्री अरिपमेट्री एंवन दिवन दिविगल तो अंड़स्टेंग या जो लोगों को थड़ा कंपीजन होता है यह तो ही हमारा इसका प्रहोकु देश है अब आज हम आज के चप्टर पर आते हैं सबसे बेले हम सोचें कि हम धीवन में circular figures कहा पे देखते हैं और हमको circular figure कहां पे दिखते हैं तो फुरा से लिटेस ट्राल फुरा सा हिट्रेस्टीग हो जाएगा आखारे नहीं हिप्षजित हैं तो रखेव्गान में CRabel की ते चलतेए ङल में दननी यूमें की भीन दागें प्रिजित्सक्राइँ से क्रटफगी तो MA से दिन मिला अपित ऑप फोलंड एझादार इसके बाद में अगर मैं खाने बीने की बात करूँ तो दही बड़ा इस चर्किलर अब ज्यादा वाटरी इसे गडियां होती है वो भी कई बात चर्किलर होती है इतने वीकल से सबके पहिए आई है साथ सर्किलर वेडर इस एरोप्लेन आप सो वेडि़ इस एनी काइंड आप आप जुबिलर या साइकील हो कुछ भी हो फोर्विलर हो एणी काइड आप विकल यू टेक इस वील सा सर्किलर तो यह सामने देखा बहुत सारी जह जामने पर की चक्की पर आप आटा करने कि आते हो पिसामें जाते होंगे तो उसका वो जो होता है बैल्ट वो सर्किलर मु मुझरे को मुख यहां जाते हैं इससे हैंड़ होता है इसके हम पो देखेंगे लेकिन को एक प्रेम और प्टा है पीस अंतले क्या होता है सर्क्राइब का मद्दोर होता है एक ऐसा बड़ा सा गूल एक उसका सेंटर होता है जिसके आसपास सारी सर्कल होती हम देखते हैं उसको टिकनीक लिए हम देखते है अब थोड़ी सी इसके हम तभी नादा जी देखेंगे सेंटर रेडियस कॉर्ड ये क्या होता है कि एक सब्सक्राइब फड़ा लेक्ट रगड़ा करते हैं यह उसमें अब में देखूंगा कि इसका सेंटर को उसा अलग रंग में दिखाते हैं सब्सक्राइब आप खासियत जाओ यह जितने पॉइंट साथ रगल इसको यह यह सरकल कि सरकंफरेंश के लाती है कि आपकी सब्सक्राइब कर दो जो बहुत है और यह जो जो चोटे आप देख रहें जो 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 आप गया प्रक्राइब इस आपना एच हो गया यह एफ हो गया यह कि यह जो गया यह जो जाता है मुश्व क्यों तो यह ओपी ओएच ओएफ और टी को क्यों यह सारी किलाँ जिए रेडियस आफे शर्कल सुंगिलर में रेडियस जिए रिकी राइट इंड ना आढ़ ऑंग पादी किसी को लिखना सब्सक्राइस, विक्टिंस अ करते हैं। हम सननि अक्टिंख करूमीरेटीक परडिक॥ पर ट्रेयाओ। सब्सक्राइस, तक करद पर फौन रिक्टंप्र फॉन तन तरहने पर टो थे आप medicine सब्सक्राइब तो इसको देखिए आप यहां सकर में लेता हूं बना के देखें जिया सरकल आप अपने आप करके देखेंगे मैं अर बार आप से कहते रहेता हूं कि कि mathematics is a doing subject, mathematics is not a spectator sport, mathematics is a participating sport, तो आप जितना करेंगे और विशेश तोर पे, आप अलग-अलग radius के circle बनाईए, और फिर कीजिए, तो आपको मज़ा आगा, याँ चार बाहन दोस ले लिजिए, एक दूसरे को दीजिए circle बनाके, कि इसका निकाल, इसका निकाल, तो that will develop your mathematical sense tremendously. कोई भी एक circle लेंगे फिर से एक बार, बड़ा सा ले लेता हम, ओकी, अब इसके उपर, जैसे मैंने आप सभी का, इस circle के उपर क्या है, there are n number of points, यह दो points को जोईन करता हूं, इनी भी दो points, इनको, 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 किसी भी दो, जहां दिल में आये हुआ, आप यहां से यहां कर दो, यहां से यहां कर दो, जितने भी आपके दिल में आये, आप बदा लो, क्योंकि infinite points are there, तो वो उसकी pairing होगी, तो आप जितने बदिया है points बदा लो, वो सारे कहलाएंगे, they all will be called chords of the circle. तो chord हमेशा instantly circle ही होगा, क्योंकि आप circle के 2 points जोड रहे हैं, तो chord is always instantly circle, और, any 2 points of the circumference if you join, या any 2 points of the circle if you join, then that is called chord of the circle. अब इसी के आगे हम देखेंगे कि chord और क्या-क्या होता है, chord की और क्या पापटी जाथी, just a minute. अब इसी के आगे हम देखेंगे, chord damage occurs from the end of damage, यह क्या होता है, फिर एक circle draw करेंगे, circle बार-बार करते रहेंगे, क्योंकि वो तभी हमारे concept clear होगे कि हम क्या बात करेंगे, अब बना सा डागा बना बिता हूँ, ठीक है, it's quite clear. Okay, now I'll take a little different color, red color ले लेता हूँ, let me take green, it's all up to us, चाहे जो कर सकते, actually different colors लेने से क्या होदा है, concept हदा इसाने लगता है, so what I'm doing now, अब मैंने क्या किया, मैंने तो इसको draw किया, ये card, क्योंकि अभी थुरी देर पे रहां, और ये था मेरा center, now I drew one card which is passing through the center, ने एक draw किया सकता हूँ, यहां से लिए हमेने, और ये center के उपर से जा रहा है, कितने भी एक हजार card बना सकता हूँ है, ये, ये सारे वो cards है, जो center से pass कर रहे है, they have got a specific name when they are called, oh sorry, प्राइसा, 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 प्राइसा मैं आपको बार बार केंते रहता हूँ, आप confident होँ है, गलती सब्सक्रों होदी है, इसको पीटा दीजिए, diameter, कुंसी वाली, ये भी diameter है, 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 सारी diameter, विजो एक डाइमेटर होगा, और इस उसका plural क्या होता है, together they are called diameters अब सवाल यह है कि एक सर्कल में कितने डियमेटर हो सकते हैं साब एक सर्कल में आपका दिल चाहे इतने डियमेटर हो सकते हैं इस इंफिनिक क्योंकि इंफिनिट पाइंट्स आदेर एक मातर रिदिशन यह है कि एक कोड शुट पास्थ इस सेंट्र अनल चुट इस आफे एक कमा आफसरने हो उस्पू शुट आफई लिग्या है कि एक संट पाइंट्स इसनों च होतना जुकर झाले कुट आफ SMS रिदांफिन तरिम यह ऑ्क बlles कामÁ करि ड्क दो मेंडियमे कि कन एक I am counting this distance twice so my diameter it is nothing but two times radius diameter is nothing but two times radius because I am counting the diameter I am counting diameter kya hai after all a length which is here from here radius ho kahi total length ho kahi R plus R or U R so my diameter D is nothing but R plus R ee baut fundamental property ee diameter ki jo amko malu bana chahi ki what is the relation between diameter and radius then there comes one more very interesting property of diameters about which we will see just now the property says let me make the center first thoda red bana dao we say actually very theoretically speaking humara just center hai yek point ho ta hai so it should be a dot chekin meh thoda saa moota bana dao taakki wo visible hoja hai apko this center hai ok abha mishko wo draw carayenge diameter it will be with a different ig so let us take this ig now so what I have to do I have to draw one line which is passing through the center इस नहीं प्रिकुलर दिस्ट आना थे लिए प्रिकुलर दिस्ट प्रिकुलर दामिटर राव यह तो यह प्रिकुलर कर रहा है यहां पर टेंच और यहां पर टेंच कर रहा है okay अब देहां से लिखुलकियों अब आदाव से लिखेंगे अब यहां जौई करता हूं और इसको जोईन करता हूं इसको पकड़ा है और इसको मैं यहां से मैं इसको यू जोड़ता हूं यह भी 90 दिग्री ओड़ता हूं यह भी 90 दिग्री होगा। यह भी 90 दिग्री होगा। और आप मेरी बात मानिये मत। आप सब्सक्राइब बनाईए इसको अलग अलग जगे नापिये और देखिये वह होता है कि नहीं होता है। अगर आपका किसी दिन नहीं हुआ एकुरेट सही होने के बाद जूद तो आप वाल फ्रमेस फिग्र उससी दिन हो जाओगे। इस दिन आपका यह आप करिश्मा कर पाऊगे। जित कुटी रिभाटी बॉसिवल है यह दामेटर्की पापडे हे लुग आपका यहारा इंगल जगर सकी बीघ्टर की आपटा द की इखिखिए। Now comes the question of segment and sectors. Let me use black ink. I keep changing the use of ink, color of ink, because that's very important that we know different colors. तोडने की मेरी इच्छा है। अलग नाम युष करता हूं, I want to just make you feel normal, it is like this, okay? So let us come to the concept of Circle 1 संगीन, so let us see what is lying ahead now, okay. अब में क्या बोलाँ, segment और sector क्या होता है, so suppose में एक लाइन राइन राइन है, fine, now this is, Let us see, F-K, ये आपके Circle का संटर हुआ, so this thing, this thing, is nothing but segment of the circle, segment of the circle. कोई भी आप काउड लगा दीजे, काउड के ऊपर, और ये माइनर सेग्मेंट है, लिए ये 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 जो पार्ट है, this is smaller, so this is called minor, minor segment, and this is major, this is called major segment. सपोज इसा कोई सब्सक्राइब कोई काउड लिया, इस पी डेक्रेट पे हमारा बहुत काम आता है कही जगे पे, सपोज मैंने इसा कोई काउड लिया, तो यहां से यहां दा गए, में इस पार्ट के बात कर दा, अब इसमें भी दो पार्ट से हैं, एक पार्ट ही है, अमें इसको पहले रिमू को देता है, otherwise we keep confusing you. हो, सरकरी चला गया. हो यहां है। I'm sorry for that, but anyway, let me explain very quickly, so suppose this was the segment let's keep it so this will become the major segment let me draw another figure. I'm sorry for this small error now so this is our centre so I draw one line like this okay now again as you see this looks to be a very big portion but still is the minor arc पर निए विए पर लगा कि नहीं है आपके दिल में आया है कि हमको यह लेना है यहां से यहां जोइन करना है कि ऊह लेना है यहां सबस्केर संद्प में करना है कि एक भी एक की आर समस्क्राव सबस्क्राई तर्षप उपितना तक क्योंकि लिए-धन दमेशित अधर्षाक तर्षब कि यहां साथ करना हृँ से जहां सार्त द picky यह उन थार्षाट करना है यृथi assब रिखेश Source Now let us see the other part, what is the sector of the circle. Once again, we go to the circle, this is the circle, and in this circle, This is the center, so I have drawn an arc, now this is the center of the circle, now this thing is called arc, this figure is called arc. This is the sector, this is called arc, this is called arc, and this is the sector. So arc is corresponding to, sector is corresponding to an arc. Now, if we see the first part, that is the minor arc, and the second part, and this one, this one, will be the major arc. We will see some more examples. We will see some more examples. This is the circle, change, and drawing an arc like this. Now this is the arc, let us call it FZ, and this is O. So this FZ is an arc, and this is the sector corresponding to an arc. So sector corresponds to an arc, and naturally this is less than 90 degree, less than diameter, so it is a minor arc, once again, so it is a minor sector, and the rest one is the, if if I call it, suppose, T, so this, I call it T. So this F, T, Z is the major sector, and major arc, and major sector. So this is the notion of a sector, and this is the notion of a segment. And we will see further. So in a way we have covered it already, but let us do it once more. Because sector and segments will come only once the arcs are clear to us. But still, let us take some more examples. This is never too much to learn. We can always run and relearn, and things like that. So let us make one interesting circle here. Okay. And this is the center of the circle. So if I have to show a major arc, simply whatever you are drawing, you will have one side as the major and the other side as the minor. So if you are drawing, suppose, this angle, you are subtending this arc. So this will become, you know, minor arc. This is the arc, basically. This thing is the arc. And this is the sector. So, minor arc and minor sector, and the complementary of that is major arc and major sector. This is a very, very important property because in circle chapters, this is often used quite extensively, and we have to understand this very clearly. Now, if I take any arc, suppose, I am making this arc. Supposing, I am making this arc. Then I am making one central angle. So this is central angle, because it is angle at the center. But arc can, this, same arc, this arc, say, A, B, and C. Now, the same arc, A, B, C. We can have angle like this also. It can make any angle. You can take this also. And take this also. Take this also. And number of angles. So, these are, these are the angles which are the inscribed angles. Angle made by arc at any point other than center. So, if I, I think I should make one more example so that it becomes clear to you. We are trying to understand what is an inscribed angle and what is the central angle and understand. So, let us take another angle. Okay. So, let me make one arc from here to here. So, this is the arc we are talking about. Now, this arc can make one angle at the center. That is sure. We all know at the center. Now, this arc can make angle here. And this. It can make an angle here. And this. It can make an angle here also. And this. Now, this is another property about which I talked to you just now. But suppose angle in the same arc. These are called angle in the same arc. All are in the major arc. So, angle in the same arc are equal. What I mean? I mean that. This angle. This angle. This angle. This angle. This angle. This and this angle. This will be all equal. Why they are equal? Because they are angle on the same arc. Same side of the arc. It's important. If you are making on the minor arc. All the angles. They will be equal. If you are making all the angles on the major arc. Then they will be equal. You can measure it. You can actually draw it. And measure. But please do not compare. The angles in the complementary arc. Like if you are talking of the major arc. Then do not compare with the angle in the minor arc. And if you are making in the minor arc. Then do not compare the angle with the major arc. But angles in the same arc. Are equal. Two points are given. You draw. What you can do is. You can make two points. And you can take a thread. And make as many angles you want. And you can actually measure. That those angles are actually equal. This is the property of. energy quality. So far we have seen. So many examples. So many conceptual modes. So if you come across some new examples. If you want to. Write some comment. If you want. If you want some more. Topics to be covered. If you want. And then we should cover something else also. Then please feel free to write. And also. Remember to subscribe our channel. And like and share the videos. At the earliest. As well as. We are making so many. Social media reads. And shots for you. So go through them. And let us also. Know. What you feel about them. And how do you like them. As. That. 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 Does. I think. Yeah. Yeah.